तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sona comstar के बारे में। और जी हाँ दोस्तों, sona comstar के आज क्वार्टर थ्री के नंबर्स आ चुके हैं। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, देखिए नंबर्स अच्छे नहीं आए हैं, निराशाजनक नंबर रहे हैं और हो सकता है इसकी वजह से स्टॉक प्राइस में हमको एक बढ़िया करेक्शन देखने को मिल जाए। लेकिन इस करेक्शन में हमको क्या करना है, कहाँ तक ये करेक्शन हो सकती है, क्या हमको यहाँ पर करेक्शन पे इसको बाय करना है या फिर वेट एंड वॉच करना है, होल्ड करना है, सेल करना है, क्या करना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। टेक्निकल चार्ट पे यहाँ पर क्या स्थिति नजर आ रही है उसके बारे में भी आपको मैं बताऊंगा, तो वीडियो दोस्तों अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अगर बात करें देखिए यहाँ पर नंबर्स की, तो ओवरऑल मैट्रिक्स पे दोस्तों यहाँ पर हमको फ्लैट नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। चाहे रेवेन्यू की बात करें, एक परसेंट की ग्रोथ है only year on year. EBITDA अगर आप देखें तो इबिटा 26, इबिटा मार्जिन 26.4% का रहा है और डेफिनेटली 4% से यहाँ पर year on year profit grow हुआ है। चलिए इसको थोड़ा डिटेल में आपको समझाता हूँ। तो देखिए रेवेन्यू एक परसेंट से ग्रो हुआ है ईयर ऑन ईयर, मतलब कि यहाँ पर 489 करोड़ का जो रेवेन्यू था वो ओनली 494 करोड़ का यहाँ पर हमको देखने को मिला है। एबिटा यानी कि प्रॉफिट देखिए 11% से डिक्लाइन देखने को मिली है। मार्जिन में 30% का जो मार्जिन था पिछले साल इसी क्वार्टर में गिर के रह चुका 26.4% परसेंट का, तो अराउंड 4% की यहाँ पर मार्जिन में डिक्लाइन देखने को मिली है। उसके पीछे का कारण है दोस्तों यहाँ पर increase in the raw material prices. Profitability की बात करें तो 4% की हमको यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिली है, लेकिन आपको यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा इसमें भी वन टाइम टैक्स इंपैक्ट है, तो अगर आप एडजस्टेड देखेंगे तो वहाँ पर भी हमको डिक्लाइन देखने को मिली है पैट में। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि फ्लैट नंबर्स हमको यहाँ पर देखने को मिले हैं। लेकिन दोस्तों देखिए नंबर्स तो खराब हैं, लेकिन जो पॉजिटिव चीज़ है इसके नंबर्स में वो भी आपको जानना ज़रूरी है। वो क्या है, तो वो है दोस्तों आप देखिए as compare to industry performance इसका परफॉर्मेंस स्टिल हमको अच्छा नजर आ रहा है। जो इनके लार्जेस्ट मार्केट है, जो इनके कोर मार्केट है, वो है नॉर्थ अमेरिका एंड यूरोप। तो उनमें वहां पर अगर आप देखें तो टोटल ऑटोमोटिव सेल्स में डिक्लाइन देखने को मिली है 22% की। लेकिन जो इनकी रेवेन्यू डिक्लाइन है, जो इनका नॉन बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल वाला सेगमेंट है, उसमें 15% की देखने को मिली है। तो आप देख सकते हैं कि एज कंपेयर टू इंडस्ट्री यहाँ पर स्टिल यहाँ पर sona comstar के जो है नंबर अच्छे देखने को मिले। और यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको कल भी बताया था, मैनेजमेंट का यहाँ पर ये कहना है और वो प्रॉमिस भी करते हैं कि इंडस्ट्री के कंपैरिजन में इनकी ग्रोथ हमेशा हमको अच्छी देखने को मिलेगी और ये चीज़ हमको यहाँ पर आज देखने को भी मिल रही है। और एक और पॉजिटिव आपके साथ मैं यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा, जो है इनका बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल वाला रेवेन्यू, उसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर 108% की। काफ़ी अमेजिंग यहाँ पर हमको बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल में ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है। 64 करोड़ का रेवेन्यू बढ़ के हो चुका 134 करोड़ का। इससे पता चलता है दोस्तों डिमांड काफ़ी ज़बरदस्त है। 29% अब इनका टोटल रेवेन्यू हो चुका है बीईवी का टोटल सेल्स में, तो ये अपने आप में लगातार बढ़ता जा रहा है। तो इससे दोस्तों आपको पता चलता है कि देखिए इलेक्ट्रिक व्हीकल की डिमांड जैसे जितनी ज़्यादा बढ़ेगी, sona comstar का यहाँ पर मेरे को लगता है कि टोटल सेल्स जो है, टोटल रेवेन्यू का, उसमें बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल का बढ़ता ही रहेगा।
अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट जी चीज़ें भी आपके लिए जाना जरूरी है, वो है दोस्तों इनके रिटर्न रेशो स्टिल यहाँ पर हैं, स्ट्रॉन्ग नजर आते हैं, तो ये एक पॉजिटिव है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इनकी नेट ऑर्डर बुक देखिए 29% से ग्रो हुई है। अब इनका टोटल ऑर्डर बुक हो चुकी है 17,600 करोड़ की। और कल के वीडियो में आई थिंक मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर किया था, जो लास्ट अपडेट थी वो थी अराउंड 13,500 करोड़ की। तो अच्छी खासी ग्रोथ इनके नेट ऑर्डर में भी देखने को मिली है। तो इससे पता चलता है कि डिमांड काफ़ी ज़बरदस्त है और इस डिमांड का यहाँ पर एक बड़ा बेनिफिशरी sona comstar बनता हुआ नजर आ रहा है। मतलब इनकी टोटल सेल्स ही दोस्तों 800 करोड़ की है, उसके ऊपर ऑर्डर बुक आप देख सकते हैं 17,600 करोड़ की, विच इज माइंड ब्लोइंग। अब यहाँ पर दोस्तों इनको रिसेंटली आप देख सकते हैं कि awarded a program to supply a new product, मतलब कि दोस्तों एक यहाँ पर इनको नया प्रोग्राम, यहाँ पर इनका प्रोजेक्ट मिला है, टू एक नया प्रोडक्ट ये डेवलप कर रहे हैं, integrated motor controller module for the customer predictive active suspension adding over 400 crore revenue per year in the future. तो 400 करोड़ का यहाँ पर पर ईयर रेवेन्यू ऐड करता हुआ नजर आएगा। तो एक नया रेवेन्यू स्ट्रीम, एक नया प्रोडक्ट ये इनके ऐड हो चुका है इनकी प्रोडक्ट इनके प्रोडक्ट portfolio में। तो ये अपने आप में दोस्तों एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है जो आपको जानना जरूरी है। इसके बारे में अभी थोड़ी देर में हम बात करेंगे। एंड मैनेजमेंट का यहाँ पर क्या कहना है, देखिए मैनेजमेंट का कहना है कि देखिए यहाँ पर 4 न्यू बीईवी प्रोग्राम्स इनको रिसेंटली इस क्वार्टर में यहाँ पर अवॉर्डेड हुए हैं, मतलब कि इनको मिले हैं। एंड नेट ऑर्डर बुक यहाँ पर ग्रो होती हुई नजर आ रही है। तो ओवरऑल डिमांड काफ़ी अच्छी है। जो ग्लोबली एक सेमीकंडक्टर इशू है दोस्तों उसका असर यहाँ पर देखने को मिला है, जो कि हमको इंडस्ट्री में ही देखने को मिल रहा है। तो उस हिसाब से देखें तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर पॉजिटिव यही है कि इंडस्ट्री कंपेरिजन में इनकी यहाँ पर हमको पॉजिटिव देखने को मिलते हैं नंबर। अब चलिए आपको दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट डिटेल्स और मैं देना चाहूँगा, वो है इनका जो नया प्रोडक्ट ऐड हो रहा है प्रोजेक्ट ग्लाइड के नाम से, जहां पर ये basically predictive active suspension integrated motor controller module एक नया प्रोडक्ट यहां पर ये बनाने वाले हैं, सप्लाई करने वाले हैं एक नए कस्टमर को, जहां से करीब करीब 405 करोड़ का एनुअल रेवेन्यू ये जनरेट करेंगे। तो अपने आप में दोस्तों ये एक सबसे बड़ा पॉजिटिव मुझे नजर आता है। तो डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट portfolio इनके पास ऑलरेडी है और एक और प्रोडक्ट यहाँ पर ऐड हो चुका है, एक और रेवेन्यू स्ट्रीम यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर इनकी ग्लोबल प्रेजेंस भी दोस्तों जानना जरूरी है। तो देखिए दुनिया के जो जो सबसे बड़े छः मतलब टॉप टेन पैसेंजर व्हीकल ओईएम्स हैं उनका वो दोस्तों इनके कस्टमर हैं। टॉप टेन कमर्शियल व्हीकल में से तीन इनके कस्टमर हैं, टॉप टेन एट ट्रैक्टर ओईएम्स में से सात इनके कस्टमर्स हैं, जो कि दर्शाता है कि किस प्रकार की इनके पास टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज़ है, किस प्रकार की इनके पास आर एन डी कैपेबिलिटीज़ है। और यहाँ पर लगातार इनके दोस्तों जो हैं एडिशन होते जा रहे हैं, मतलब कि लगातार नए कस्टमर्स ऐड करते जा रहे हैं। जैसे अभी पिछले स्लाइड में हमने देखा चार नए प्रोग्राम्स और इन्होंने ऐड किए हैं। अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो देखिए लगातार मार्केट शेयर अपना गेन करें। और इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में ये डोमिनेट कर रहे हैं। पैसेंजर व्हीकल में सिक्सटी परसेंट का मार्केट शेयर है, कमर्शियल व्हीकल में नाइन्टी परसेंट का मार्केट शेयर है और ट्रैक्टर ट्रैक्टर में सेवेंटी फाइव परसेंट का मार्केट शेयर है। तो एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है दोस्तों इनके पास। आप देखिए कि ग्लोबल कस्टमर बेस है इनका, ग्लोबल आप कह सकते हैं कि इनकी प्रेजेंस है।
R N D centre इनके पास काफ़ी अच्छे हैं और देखिए यहाँ पर दो प्रीमियम यूरोपियन कस्टमर्स भी इन्होंने रिसेंटली ऐड किए हैं। और साथ ही में इनके अगर मैं आपको दोस्तों एक और पॉजिटिव चीज़ बताऊं तो पिछले 15-20 सालों में इन्होंने मतलब एक भी कस्टमर यहाँ पर लॉस नहीं किया है, मतलब एक भी कस्टमर इन्होंने खोया नहीं है डिफरेंशियल गियर सेगमेंट में। तो ये एक आप समझ सकते हैं किस प्रकार का यहाँ पर इनके पास एबिलिटी है, मैनेजमेंट है एंड जिस प्रकार इलेक्ट्रिफिकेशन की हमको एक बहुत बड़ा ट्रेंड देखने को मिल रहा है, sona comstar यहाँ पर फ्यूचर के लिए मुझे एक बहुत बेहतरीन पिक नज़र आती है। और डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट portfolio है तो बेसिकली sona comstar एक वन स्टॉप सॉल्यूशन प्रोवाइडर नज़र आता है overall industry point of view से। और जैसे जैसे दोस्तों इलेक्ट्रिफिकेशन बढ़ रहा है, इनकी डिमांड भी बढ़ती रहेगी इनके प्रोडक्ट्स की। इनका जो लेगेसी प्रोडक्ट्स हैं, डिफरेंशियल गियर्स और स्टार्टर मोटर्स, उसके अलावा दोस्तों ये नए प्रोडक्ट्स में भी उतर रहे हैं। ऑलरेडी इनके कई सारे प्रोडक्ट्स हैं तो उसका भी ट्रैक्शन लगातार बढ़ रहा है और एक और नया प्रोडक्ट इन्होंने ऐड किया है। और देखिए दोस्तों जो नॉर्मल जो हमारी गाड़ी है, जो हमारी कार है, वो टू व्हील ड्राइव होती है, तो टू व्हील ड्राइव में कम डिफरेंशियल गियर यूज़ होते हैं। अब जैसे जैसे ट्रैक्शन बढ़ रहा है, लोग जो है फोर व्हील ड्राइव्स का यूज़ काफ़ी कर रहे हैं। आप भी देख रहे होंगे, मतलब लोग जो हैं फोर व्हील ड्राइव वाली गाड़ियाँ काफ़ी खरीद रहे हैं और उसका ट्रैक्शन लगातार बढ़ता जा रहा है, तो वहाँ पर डिफरेंशियल गियर और ज़्यादा यूज़ में आते हैं, तो इस वजह से sona comstar को और ज़्यादा यहाँ पर फायदा होने वाला है। और डेफिनेटली अभी आज के बजट में गति शक्ति जो मिशन है उसके बारे में बात हुई है, तो ओवरऑल ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को वहाँ पर फायदा होगा, ईवी डेवलपमेंट बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन होगा, तो अगेन ईवी को यहाँ पर फायदा मिलेगा और sona comstar यहाँ पर एक मेजर बेनिफिशरी होता हुआ नजर आएगा। अब यहाँ पर चलते हैं टेक्निकल चार्ट पे। तो देखिए दोस्तों टेक्निकल चार्ट पे एक रिवर्सल आता हुआ देखने को मिल रहा था। अब यहाँ पर देखिए हो सकता है दोस्तों ये जो गिरावट थी ये ऑलरेडी इसमें प्राइस इन हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर ओवरऑल इंडस्ट्री में गिरावट है। टाटा मोटर्स के हमने नंबर देखे, इंडस्ट्री में चिप जो शॉर्टेज है उसका प्रेशर देखने को मिल रहा है, तो हो सकता है ये ऑलरेडी प्राइस्ड इन हो, लेकिन जिस प्रकार की इसकी वैल्यूएशंस हैं, 180 का पी दोस्तों यहाँ पर मेरे ख्याल से बहुत ही ज़्यादा है, तो ये या तो स्टॉक कंसोलिडेट करेगा इस लेवल पे कई टाइम तक या फिर करेक्ट होगा। अगर ये करेक्ट होता है तो 540 तक आ सकता है, जो जिस जो कि एक मेजर सपोर्ट है। तो 540 पर अगर ये आता है तो मेरे ख्याल से दोस्तों यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। लेकिन at this point of time जिस प्रकार के नंबर आए हैं मेरे ख्याल से यहाँ पर हमको थोड़ा सा वेट एंड वॉच की यहाँ पर आप कह सकते हैं कि स्ट्रेटेजी फॉलो करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मार्केट में थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी रह सकती है। तो वेट एंड वॉच कर सकते हैं sona comstar में, जब मौका मिलेगा दोस्तों मैं खुद यहाँ पर ऐड करूंगा। अभी तो मैं यहाँ पर वेट एंड वॉच फॉलो करूंगा क्योंकि नंबर्स अच्छे नहीं आए हैं। Let's see यहाँ पर क्या वैल्यूएशंस को यहाँ पर वैल्यूएशंस एडजस्ट होते हुए नजर आते हैं प्राइस करेक्शन के बाद, तो उस हिसाब से हम यहाँ पर देखेंगे। Let's see यहाँ पर अगले क्वार्टर तक किस प्रकार की मूवमेंट रहती है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मैं अपडेट करता रहूँगा, जैसे जैसे कोई डेवलपमेंट होगा, प्राइस वॉल्यूम एक्शन के हिसाब से भी आपको अपडेट करता रहूँगा। तो आप यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसके बारे में मैं डिटेल पूरा इन डेप्थ बिजनेस एनालिसिस कर चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन में मैं लिंक दे दूं या फिर हमारी प्लेलिस्ट में जाकर बिजनेस एनालिसिस की प्लेलिस्ट सर्च आउट कर सकते हैं, उसमें आपको sona comstar का पूरा एनालिसिस मिल जाएगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.